दोस्तों कुछी साल पहले Android ने लॉंच किया था अपना स्मार्ट लॉक का फीचर उसमें आपको प्रोवाइड किया था उसने अपना ट्रस्टेड फेस का ऑप्शन तो कुछी महीने पहले Apple ने भी लॉंच किया अपना iPhone 10 उसमें उसने एड़ किया Animoji का फीचर जिसके बारे म मैंने पहले वीडियो बना चुका हूँ उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस वीडियो में मैंने आपको बताया है आप कैसे ला सकते हैं अपने Animoji characters को अपने Android फोन में तो आप सबसे पहले जाके मेरा वो वीडियो देख लिजे और इस वीडि तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे ला सकते हैं Face Unlock का फीचर अपने Android फोन में तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना Screen Lock अटाना होगा Setting और यहां पर हम आज आते हैं Security में तो यह है Security और यहां पर Screen Lock में आपको कोई ना कोई Screen Lock रखना होगा आप देख सकते हैं इधर Smart Lock का फीचर अभी बन दें तो फिर हम जल्दी से कोई Screen Lock रख लेते हैं तो मैं पिन चूस करता हूँ और अपना कोई भी पासवर्ट सेलेक्ट कर देता हूँ तो इधर डन और फिर यहां पर Smart Lock का फीचर खुल तो Smart Lock तो यहां पर आपको वही पिंट डालना होगा और बाद में आपको पाच ओप्शन दिखेंगे और पर हमें जो चाहिए वह ओप्शन है Trusted Face का तो इस पर क्लिक करते हैं यहां पर आपके पहले वर्निं सिमिलर दिखता है वह आपका फोन खोल सकता है जैसे आपके मॉम या डाड़ पर हम इसे इंप्रूफ कर सकते हैं इसमें इंप्रूफ फेस लॉक का भी फीचर है तो हम सेट अप कर लेते हैं और यह है कुछ पेस्ट रिजल्ट के लिए तो दुस्त आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सक्रीन खोल चुका है आपको पहले अपना स्क्रीन बंद करने फिर खोल ना फिर अपना कैंबरते देखना है फिर यहां पर आपको अनलॉक का बटन दिखाए देगा फिर आप इसको ष्वाइप अप करिये और आपकाफन अन लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे बाकी के वीडियो देखीजिए